नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से। और इस वक्त हम मौजूद हैं Karnal के घोघड़ीपुर नहर पर, जहां पर एक वाकई में दुखद खबर सामने आई है। एक दुखद खबर इस वजह से क्योंकि अब से पहले जो लगातार हम आपको खबर दिखा रहे थे, Karnal के जाने माने टिम्बर मर्चेंट विक्रम जोली को हम ढूंढने का ढूंढवाने का प्रयास कर रहे थे कि उनकी खबर आप तक पहुंचाई जा सके और किस तरीके से आज सुबह Karnal नहर में उनकी स्कूटी बरामद हो जाती है, स्कूटी नहर से मिलती है, जिसके बाद परिवार वालों का लगातार यही कहना था कि वो आ, सुसाइड तो नहीं कर सकते, लेकिन वो किसी आ, मुश्किल में ज़रूर होंगे, हो सकता है किसी हादसे का शिकार हो गए हो या फिर उनको अगवा कर लिया गया हो। और प्रगट सिंह जो गोताखोर हैं उनकी मैं बात करूं तो लगातार उनकी टीमें सर्च ऑपरेशन करती हुई नज़र आ रही थी, वो भी एक जगह पर एक पॉइंट पर ढूंढते हुए नज़र आ रहे थे और उन्होंने हमें कहा था कि जो हमारी दूसरी टीमें हैं वो अलग अलग जगह पर ढूंढते हुए नज़र आ रही है। और Karnal के घोघड़ीपुर नहर से उनका शव बरामद हुआ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो विक्रम जोली उनके बेटे हैं उनके बेटे हैं तमाम जो परिवार के सदस्य हैं किस तरीके से यहाँ पर खड़े हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा भावुक इस वजह से हैं क्योंकि परिवार वाले लगातार पिछले चार दिनों से पिछले चार दिनों से टिम्बर मर्चेंट विक्रम जोली जी को ढूंढने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन उनका कुछ अता पता नहीं चल पा रहा था। लेकिन आज सुबह उनकी स्कूटी जैसे ही नहर से बरामद होती है उसके बाद लगातार गोताखोरों का भी यही कहना था कि हो ना हो उनका शव भी नहर से ही बरामद होगा और फिलहाल उनका शव नहर से बरामद हो चुका है। हमारे साथ गोताखोर प्रगट सिंह हैं। सर, काफ़ी एक दुखद खबर ज़रूर है पूरे Karnal वालों के लिए क्योंकि लगातार Karnal वाले चाह रहे थे, दुआ कर रहे थे कि विक्रम जोली जी वापस आ जाएं, लेकिन अब उनका शव नहर से बरामद हो गया।
हाँ जी बिल्कुल, ये दुखद मामला है। जब भी हमारे पास कोई ऐसा मैसेज आता है जिसकी सिर्फ निशानी नहर किनारे मिलते तो हम हर उस परिवार के लिए दुआ करते हैं कि भगवान करे ये जिंदा हो। आ, लेकिन जैसे एक्टिवा बरामद होने के बाद मैंने आपको पहले लाइव में बताया था कि अब नब्बे प्रतिशत उनका कहीं ना कहीं पूरा तालमेल नहर के अंदर जरूर जुड़ गया।
नहर से है। जी जी
तो उसको लेकर पीछे हमारी टीम साथी पूरी टीम सर्च कर रही थी और Karnal के ये भाई साहब जो थे ये भी सर्च कर रहे थे। तो अचानक यहाँ से एक कॉल अभी गई थी इनके पास कि एक लवारिस लाश नहर के अंदर जा रही है। तो तुरंत इनकी टीम और हमारी टीम यहाँ मौके पर पहुँचेगी और उसके बाद हमने शव को नज़दीक लगाने के बाद परिवार को दिखाया तो परिवार ने कहीं ना कहीं बिल्कुल क्लियर कर दिया कि ये हमारे जो विक्रम जोली है उनकी लाश।
सर, जब स्कूटी मिली थी सुबह नहर से उसके बाद से लगातार लोगों के मन में भी ये सवाल था, हमारे मन में भी ये सवाल था कि क्या हो सकता है, क्या विक्रम जोली किसी हादसे के शिकार हो गए हैं, क्या उनको अगवा कर लिया गया है या फिर उन पर हमला बोला गया है। अब बॉडी को देखकर आपको क्या लग रहा है, आपका क्या अनुमान है?
जी देखिए, इसके मामले में अभी हम स्पष्ट कुछ भी नहीं कह सकते।
क्या पोस्टमार्टम के बाद पता
पुलिस की पोस्टमार्टम रिपोर्ट तय करेगी या पुलिस की जांच कर।
फिर भी सर कोई निशान हो, चोट वगैरह किस तरीके की?
नहीं, अभी तक तो ऐसा कोई निशान नहीं है। दोनों जूते पैर में डले हुए हैं, जेब में मोबाइल भी डला हुआ है, पर्स भी है, स्कूटरी भी ऑन थी।
स्कूटी स्कूटी की चाबी लगी हुई थी सर, स्कूटी ऑन थी, तो क्या लगता है आपको
और देखो, हो सकता है कहीं ना कहीं हो सकता है कि इन्होंने ऑन करके सुसाइड को सीधा किया जी, तो भी तो वैसे जांच का विचार, लेकिन ये है कि पहले स्कूटरी मिल गई, स्कूटरी के बाद आज इनकी बॉडी जरूर मिल गई।
अटेम्प्ट की हो? तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि परिवार वालों के कहने पर, परिवार वालों की रिपोर्ट के बाद पूरी Karnal की जो पुलिस की टीमें हैं वो विक्रम जॉली जी को ढूंढने का प्रयास कर रही थी, पूरी Karnal की पुलिस की टीमें। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि सी आई ए वन से भी पुलिस की जो टीमें हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। जो सी आई ए वन से जो इंस्पेक्टर हैं दीपेंद्र राणा जी, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी भी टीम यहाँ पर खड़ी हुई है। हमारे साथ प्रशासन से भी जो गोताखोर हैं, जो सुबह से ही और कल रात से ही प्रयास कर रहे थे, बल्कि सुबह स्कूटी उनको मिली थी और अब शव बरामद कर लिया गया है। गोताखोर सावन है हमारे साथ, उनसे एक गोताखोर करण है, उनसे एक बार जानकारी ले लेते। सर, कब आपको ये सूचना मिली कि यहाँ पर शव मिला?
हम जी सिलेंडर, हमारा सिलेंडर ख़त्म हो गया था, हम सिलेंडर भरवाने के लिए Karnal गए थे जी। वहाँ से हमारे तो पास तुरंत फ़ोन आ गया जी कि गोगड़ी पर एक बॉडी आई हुई है, तो हम तुरंत यहाँ पर गए जी।
हम्म
और उधर भी प्रगट सिंह को भी, और वहाँ जी हमारे बंदे थे जी, उनको फ़ोन कर दिया था, वो भी यहाँ पहुँच के थे जी मौके पर। तो हमने यहाँ किनारे लगा के जी अब बॉडी को निकालेंगे थोड़ी देर में जी।
हम्म तो आप देख सकते हैं कि गोताखोरों की टीम भी लगी हुई थी, चाहे प्रशासन की तरफ से गोताखोर हों या फिर गोताखोर प्रगट सिंह की टीमें थी, वो भी अलग अलग जगह पर लगातार ढूंढने का प्रयास करती कि क्या शव नहर में है या नहीं। और फिलहाल एक बड़ी ही दुखद समाचार, बड़ा ही दुखद समाचार पूरे Karnal वालों के लिए है कि विक्रम जॉली की पहले जो स्कूटी है वो मिलती है और उसके बाद उनका शव भी नहर से बरामद कर लिया गया। हमारे साथ एस एच ओ सर हैं मुकेश कुमार जी, उनसे एक बार जानकारी लेंगे। सर, कब आपको ये सूचना मिली थी? हालांकि लगातार पिछले चार दिनों से पुलिस की टीमें भी ढूंढने का प्रयास कर रही थी और सुबह स्कूटी मिल गई थी।
हाँ, विक्रम जॉली जो छप्पन साल की जिनकी उम्र है, वो उन्नीस तारीख को घर से बिना बताए करीब साढ़े पाँच बजे शाम को घर से चले गए थे।
जी
जो शिकायत सिविल लाइन थाने में प्राप्त होने पे उस पर एफ I R lodge की गई और पुलिस भी और परिवार वाले भी दोनों ही तरफ से उसकी तलाश की जा रही थी। जो आज उनकी डेड बॉडी अब नहर में मिली है, जो हर एंगल से उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। फ़िलहाल तो इनको बॉडी को निकाल करके और जो सबसे अहम कड़ी है पोस्टमार्टम, उसके लिए भेजा जाएगा।
सर, आप लोगों ने साइबर सेल की भी मदद ली थी, मोबाइल की लोकेशन किस टाइम, यानी कि जो मोबाइल स्विच ऑफ होने का टाइम बताया जा रहा है वो भी साढ़े छः का बताया जा रहा है और उसी नहर के पास बताया जा रहा है जहां से स्कूटी बरामद हुई है।
नहीं, ये पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, ये इसको डिस्क्लोज करना ठीक नहीं।
तो सर, अभी शव को देखकर कुछ अंदाजा लगाया जा रहा है क्या मामला हो सकता है?
अभी सबको निकालेंगे, और सबका भी इंस्पेक्शन भी करेंगे, पोस्टमार्टम भी करवाएंगे। सबसे अहम तो पोस्टमार्टम ही है, बाकी सारी बातें साफ हो जाएंगी इसमें।
तो बिल्कुल थाना सिविल लाइन से एस एच ओ हैं मुकेश कुमार, जिनका कहना है कि अब ये भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही पता लगेगा कि आखिर पूरा मामला क्या था। हालांकि परिवार वाले लगातार सुबह से ही, जब से हमसे उन्होंने आ, हम हमारी उनसे बात हुई, उन्नीस तारीख को भी हमारी परिवार वालों से बातचीत हुई थी और उनका कहना ये था कि ना तो विक्रम जॉली जी की किसी से कोई दुश्मनी थी, ना ही इस तरीके की कोई उनको धमकी मिली थी और ये मामला सुसाइड का भी नहीं हो सकता, क्योंकि उनका कहना ये था कि वो इस तरीके के शख्स नहीं थे कि जो आत्महत्या जैसा कदम उठाएंगे। लेकिन यहाँ पर अब काफ़ी बड़े सवाल फिर से एक बार खड़े हो रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से गोताखोरों का कहना है कि जो शव यहाँ से बरामद हुआ है विक्रम जॉली का, उस पर कोई भी चोट के निशान नहीं है, यानी कि यहाँ से ये पूरी पूरी आशंका है कि उन्होंने हो ना हो स्कूटी समेत ही स्कूटी को स्टा, स्टार्ट किया और दोनों जूते क्योंकि उनके पैरों में है, यानी कि स्कूटी समेत ही उन्होंने नहर में छलांग लगा दी और इस आत्महत्या के बड़े कदम को उठा लिया। हालांकि यहाँ पर पीछे सवाल कई बार यही छूट जाते हैं कि आखिर उन्होंने इस तरीके के कदम क्यों उठाए हैं। तो विक्रम जॉली जी की तमाम जो रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, जो लगातार उनको ढूंढने का प्रयास कर रहे थे, वो भी अभी यहीं पर मौजूद हैं। सुबह भी हमारी इनसे बात हुई थी। सर, सुबह जब हमारी आपसे बात हुई, आपने कहा कि वो किसी हादसे के शिकार हो गए हैं या फिर कोई और बड़ा मामला हो सकता है, उनको अगवा कर लिया गया हो, लेकिन अब उनका शव यहाँ से बरामद हुआ है।
देखिए, ऐसा है कि अभी तो कुछ कहना बड़ा वो है, जब तक पोस्टमार्टम ना हो जाए अभी तो ऐसे तो अंदाज़ा अंदेशा लगाना बड़ा मुश्किल है।
हम्म जी।
लेकिन फिर भी देखो, अब डेड बॉडी मिली है, इसके बाद पोस्टमार्टम होएगा तो उसके बाद ही सारा कारण का पता लग पाएगा।
फिर भी सर क्या लगता है आपको, क्या जितना समझ में आ पा रहा है यही लग पा रहा है कि पैरों में जूते डाले हों, जिस तरीके से गोताखोरों ने बताया स्कूटी स्टार्ट थी, तो यानी कि हो सकता है स्कूटी समेत ही उन्होंने छलांग लगाई।
देखो, कुछ भी कहना it is very difficult. After postmortem पता लग पाएगा कि वेदर it is suicide और वेदर किसी ने इसको धक्का दिया है क्या है।
तो बिल्कुल आ, तमाम रिश्तेदारों का, तमाम दोस्तों का यही कहना है कि अभी ये एक फिर भी पुलिस जांच का विशेष वजह से, क्योंकि पोस्टमार्टम की जब रिपोर्ट सामने आएगी उसके बाद ही ये बताया जाएगा कि आखिर किसी ने उनको धक्का दिया या फिर वो खुद नहर में छलांग लगा देते हैं। अपने आप में काफ़ी बड़े सवाल अभी भी बने हुए हैं। आप सभी लोगों से अपील, इस वीडियो को देखें और इसे शेयर ज़रूर करें। आप देख रहे हैं I B N twenty four, मैं हूँ MEHak SHARMA, हरियाणा के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।